Karnataka के Hampi में G20 संस्कृति कार्य समूह की बैठक चल रही है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने बैठक का औपचारिक उद्घाटन किया। 3 दिवसीय बैठक में G20 के सदस्य देशों, अतिथि देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं।
देश में G20 की बैठकों का दौर जारी है। कर्नाटक के Hampi में चल रही G20 संस्कृति कार्य समूह की बैठक का सोमवार को दूसरा दिन था। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी ने बैठक का औपचारिक उद्घाटन किया। 3 दिवसीय बैठक में G20 के सदस्य देशों, अतिथि देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। भारत ने संस्कृति कार्य समूह के लिए 4 प्राथमिकताएं तय की हैं, जिनमें सांस्कृतिक परंपरा, जीवंत विरासत का संवर्धन, सांस्कृतिक और सृजनात्मक उद्योगों को बढ़ावा देना तथा संस्कृति के संरक्षण और संवर्धन में प्रौद्योगिकी का उपयोग शामिल है।
बहुत ही सुचारू रूप से ये पूरा विषय संचालित हुआ है, चर्चा हुआ है। और जो कल्चर हर एक देश का कल्चर है, भारत का भी कल्चर है। भारत का कल्चर का मुझे लगता है बहुत ही पुराना होने के कारण और उसका बहुत ही इम्पोर्टेंस रहने के कारण ये जो नया स्ट्रीम शुरू हुआ है वो भारत के लिए भी बहुत अहम है।
प्रहलाद जोशी ने कहा कि बैठक में G20 देशों के हेरिटेज संरक्षण को लेकर चर्चा हुई।
ये सब जो चीज़ें है जो आपने जिक्र किया उससे भी लेके सब चर्चा होने वाला है। और जो हर एक कंट्री का हेरिटेज है, इतिहास है, उसमें उसको महत्व देते ही देने का तो ही इसमें चर्चा चल रहा है, उद्देश्य है, चर्चा भी है और पर्पस भी यही है।
G20 में फ्रांस से भारत आए प्रतिभागियों ने भाग लिया। उन्होंने भारत की संस्कृति और सभ्यता की तारीफ करते हुए कहा कि वो लोग रामायण, महाभारत और गणेश जी के बारे में पढ़ चुके हैं। यहां आकर वे बेहद खुश हैं।
I'm very happy to be in Hampi. I'm looking forward to visiting the heritage site. Especially, I'm very fond of Ganesh deity. So I've heard that there was a big Ganesh statue, a wonderful Ganesh statue. So I'm longing for worshipping this statue of Ganesh.
Yes, I think, culture has a fundamental role to play for sustainable development. It's an enabler and driver of sustainable development, and we are seeing this now in Hampi and discussing that.
प्रतिभागियों ने बेहतर इंतजाम और स्वागत के लिए भारत सरकार का धन्यवाद दिया। बेंगलुरु से आयशा खानम के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, DD news.